बिन्हर का श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा और धर्म परायंता से राजकाज के दाइत्व का निर्वाजो कर रहें आप मेरा श्री तो इतना ही है देवी कि प्रभू की किरपा से ना कभी धर्मपत से भटका और ना ही मेरे दौरा किये जाने वाला यग कभी रुका और मुझे विश्वास है नात, आप सदा इसी प्रकार धर्म का पालन करते रहेंगे और कभी भी ब्रहमित होकर धर्म से विमुक नहीं होंगे राजा देवोदास माना कि आप बहुत ही धर्म परायन है न्याय प्रीय नेक शासक भी है किम्तु आप एक मनुष्य भी है और मनुष्य अपने धर्म के प्रतीक कितनी भी निश्टा क्यों न रखता हो उसकी कोई न कोई दुरबलता अवश्य होती है अब मैं देवराजिंद्र तुमारी ऐसी परिक्षा लूँगा कि तुमारी सारी दुरबलताएं मेरे समक्ष प्रकट हो जाएंगे मेनका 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 रंभा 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 प्रणाम देवराज आदेश तीचिये देवराज मैंने आप दोनों को यहाँ एक महत्वपूर्ण कारी सौपने के लिए बुलाया एंदेव को युक्ति सुजी भी है तो उनके सभाव के नुरूप राजा दिवदास की परिक्षा ही तुनों ने सर्क की दो सर्वातिक सुंद्रियों को बुलाया है उनों मुझे आप दोनों के अपूर्व संद्रिय से आपके नारी सुला बाकर्शन से एक पुरुष की परिक्षा लेनी है इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप दोनों वहाँ जाएं और अपने सुंद्रिय से उस पुरुष को सम्मोहित करें बस इतना ही कार्या है इंद्र देर ये तो हम चुटकियों में कर देंगे ये कार इतना सरल नहीं है आप दोनों का सौंदर्य अपूर ववश है किन्तु काशी नरेश देवदास कोई साधारन मनुष्य नहीं वह अपनी भक्ति धर्म और कर्तवियों के प्रतीस सजग है इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप दोनों के देवराज देवराज हमारे समक्ष तो इनसे भी महान वेक्तित्व छुक्क है तो राजा देवदास कितने भी असाधारन क्यों नहीं हूं हम दोनों जाके उनकी राज भवन में अपने निर्थ से उन्हें लुभा लेंगे आप तनिक भी चिंता मत कीजे देवराज चिंता नहीं मुझे आप दोनों पर पूर्ण विश्वास है राजा दीवदास इस परिक्षा में अवश्य विफल होंगे विलम मत कीजे शीगर प्रस्थान कीजे मेरे अनुसार धर्म प्रीय राजा दीवदास को समझाने अत्वाउन की परिक्षा लेने है तू अब सराओं को भेजने का कोई ओचित्य नहीं राजा दीवदास आपको ग्यात नहीं आपको मोहित करने के लिए मैंने किसे भीजा है बस एक बार एक बार आप इनके सौंदर्य के आकर्शन से तनिक भी सम्मोहित हुए है उसके पाद आप अपने धर्म से विमोखो कर अपने राज्जी पर से अपना नियंत्रन खो बैठेंगे और फिर काशी में केवल अव्यवस्था का ही वातावरन होगा अपने राज्जी में सुवेवस्था स्थापित करने है तू आप महादेव को पुना काशी लोटने के लिए अनुरोत करने पर विवश हो जाएंगे महराज की जैहो महराज को यातिति आपसे भेट करने के इच्चुक है महराज ये किस के पायल की धोनी है एक पायल एक सेफिटिए के जाएंगे ये ईंन का आपिता आपसे शाएंगे आप ये बिप्रेश्ट रच्ट रहाज सेमाए जी करने के बत्राच्ट अरे एक याव मेंगे आपने छी साविवस्टिए महाराज देवदास आपने अपने नेत्रे जुका क्यों ले महाराज सौंदर्य को देखना उसकी प्रशंसा करने पर तो कोई निशेद नहीं ये तो सर्वत्था उचित है उत्तम है इसलिए आपका हम ही देखना किसी ध्रम के विरुत नहीं इसे अपने सौंदर्य का अपमान ना समझे देवियों किन्तु पर इस्त्री पर द्रिष्टी डालना महाराज देवदास के लिए पाप के समान है कितनी उमंग से आई थी हम यहां महाराज देवदास से विमर्ष करने केंतु यदि वो हमें देखेंगे ही नहीं तो हम उनसे वारतलाब कैसे करेंगे बस कुछी समय की बात है देवदास प्रमभा और मेनका के सौंदर्य प्या कर्शन से तुम्हें वशिभूत होना ही है तुम्हें आभास भी नहीं होगा और तुम सम्मोह थो जाओके वे हमारे मुक्कों नहीं हमारे चर्णों की ओड़ देख रहे हैं किन्तु कोई बात नहीं हमारे चरन ही पर्याप्त हैं इन्हें मंत्र मुक्ध करने के लिए आज तक कोई भी हमारी सुन्दरता से बच नहीं पाया है मुझे ग्याद था राजा देवोदास भी स्वयम को रोक नहीं पाएंगे माताओ मैं आपके किस प्रकार साहता कर सकता हूँ यदि आप हमारे सुन्दर्य को एक बार अपनी दृष्टी से देखेंगे तो आप हमें माता नहीं सुन्दरी कहकर संबोधित करेंगे परियाक्त समय बीच चुका है अब तक तो मेंका और रंभा राजभावन में प्रवेश कर चुकी होगी और राजा देवोदास का ध्यान अपनी और आकरशित कर ही लिया होगा अब्सक्वावन में प्रवेश कर देखेंगे अब्सक्तर प्रवेश करेंगे जायान अब्सक्चा चुकी होगी अब्सक्तर देखेंगे झाल खरूल झाल... यह काशी नगरी में मा गंगा की महा आरती का समय है यह वो समय है जब संपूर्ण काशी नगरी भक्ती भाव से ओत्प्रोथ हो जाती है क्या इसका सौंदर यह सबसे अनूठा नहीं सबसे अद्भुत नहीं सौंदर है यह यह स्वर यह भाव अती सुंदर है यहां खड़े प्रतिक्षा करने से मुझे कुछ भी घ्यात नहीं होगा मुझे राजभावन की और चलना चाहिए महां क्या घट रहा है तभी मुझे क्या थो पाएका यही उचित है यही तो काशी की महिमा है वो सभी के हिर्दय में भक्ती जागरित कर देती है आप सरवथा उचित कह रहे हैं गनेजी किन्तु अब इंदरदेव के परिक्षा रूपी योजना का क्या होगा आप सरुपी योजना का क्या जाचित का रहे है किन्तु अखना का क्या है रमभा मेरे का मैंने तुम दोनों को यहां एक विशेश उत्तेश से वेजा था राजा दिवदास की परिक्षा लेने के स्थान पर जे तुम दोनों यहां कर गया रही हो हम वही कर रहे हैं देवराज जस्वयम आपको करना चाहिए था काशी जैसे पावन स्थान पर आकर प्रात्ना में लीन होना चाहिए ना कि किसी व्यर्थ की परिक्षा में आपको लच्चा आनी चाहिए देवराज राजा दिवदास जैसे धर्म निष्ट और कर्तव विपरायन राजा को हमारे सौंदरे से सम्मूहित करवाने का प्रयास कर रहे थे आप वो धर्म निष्ट है अध्यात्म के भाव से परिपूर्ण है और आज उन्ही के कारण हमें इस महा आर्थी में लीन होने का सुनहेरा अवसर प्राप्थ हुआ है देवराज इंद्र आप भी अन्य सभी कुछ छोड़कर काशी के इस दिव्य सौंदर और यहां की भक्ती में उत्प्रूत वातावरिन से अपना आत्म साथ कीजिए और यदि हमारा सुझाओ समझने में असमर्थ हैं आप तो राजा देवदास के समक्ष उपस्थित हो जाईए देवराज वो आपकी विचारों को भी स्वक्ष कर देंगे मयावी राजा देवदास ने तो संपूर्ण काशी को मंत्र बुक्त कर लगा है यहां आकर ये अपसराएं उसे समोहित करने के स्थान पर उसका अनुसरन करने लगी बस बात हुआ अप मयावेस देवदास को उचित बाठ सिखा कर ही रहूगा नहीं ये इंद्रदेव करने क्या जा रही है नात अचानक ऐसा क्यों हो रहा है रकृति जैसे रुष्ष हो गई हो वातावरण में ऐसा अचानक बतलाओं क्यों हो रहा है ऐसा प्रपीत होता है जैसे ये कोई भावी संकट का संदेश है कुछ अप्रिये घटित होने वाला है पस्ते वदास पस बात हुआ मैं तुम्हें करशी पर अपना एकदिक और स्थापद करने कदा भी नहीं दोगा कदा भी नहीं करशी महादेव की है और महादेव की ही रहेगी अब तुम देखना मैं अपने प्रभाव से ऐसा प्रकौप उत्पन करूगा कि तुम महादेव से पुरा काशी लौटने की भीख मागोगे यह इंद्रदीव क्या कर रहे है पिता श्री ने तो राजा दिवोदास को समझाने की अनुमति दी थी किसी भी प्रकार की हिंसा को बड़ी कठोर शब्दों में वर्जित किया था उन्होंने अशा फिस्थोट पन करूगा कि तुम्हारा ये राजपाट तुम्हारा ये स्थान काशी से विलख होकर कही दूर चला जाएगा मुझे बहां जाकर एंदर देव को रोपना चाहिए महादेव मैंने अपने सभी शब्दों का मान रखा है सदा धर्म का पालन किया फिर ऐसा सर्वनाश क्यों हो रहा है उच पर कर्पा किजे महादेव कर्पा किजे मेरी साहिता किजे महादेव सहाथ तेजी जी, मेरी सहाथ तेजी, आए, सहाथ तेजी बाहर तेजी बडतान्स इंद्रदेव ये कैसा अपराद कर दिया आपने जो इस्थिती पिता श्री ने नियत की थी उसी को भंग करने का दुसाहस किया आपने धन्यवाद महादेव धन्यवाद इंद्रदेव इंद्रदेव मेरे आदेश की उपराद भी आपने हिंसा का प्रियोक किया मैंने सतर किया था ना आपको चितावनी भी दी थी सर्वतानों चितकृते किया है आपने अभी यहाँ लोटिये इसी शण यह क्या नर्थ कर दिया आपने देवराज पिता श्री ने आपके लिए जो उपबंद तै किया था आपने उसी को बंग कर दिया? अब ज्याद नहीं पिता श्री के कोप से कौन रक्षित कर पाएगा आपको धर्मपत पर अडिग होकर चलने वाले को कोई सललता से ब्रमित नहीं कर सकता प्रमूर अपडेश ब्रम्टेश को अब श्री ने बंग कर दूद कर दो नहीं कर दो